Hey guys welcome to our channel तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बातें करेंगे OnePlus ten series के बारे में। सो फाइनली OnePlus की तरफ से एक मॉडल नंबर निकल के आ चुका है। काफ़ी सारे सर्टिफिकेशन वेबसाइट के अंदर भी स्पॉट किया गया है N E two two one zero करके, and most likely it will be OnePlus ten series. कुछ रूमर्स के अकॉर्डिंग इसको रिलेट किया जा रहा है OnePlus Nord three के साथ, क्योंकि यहाँ पे एन ई है इसीलिए Nord three भी हो सकता है, ऐसा गेस किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लग रहा है कि Nord three इतना जल्दी हम लोगों को देखने को मिलेगा OnePlus की तरफ से। आप लोगों को क्या लगता है OnePlus Nord three आने वाला है या तो फिर नहीं, इसके बारे में क्या थॉट है नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। बाय the way आज इस वीडियो के अंदर हम बातें करेंगे OnePlus ten series के बारे में। OnePlus ten series के बारे में काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन और साथ ही साथ यहाँ पे दोस्तों इस फ़ोन की लॉन्चिंग के बारे में भी आप लोगों को पता चलेगा। सो अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल पाए। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, एज ऑलवेज लाइक भी कर लेना। So let's get into this video. तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है OnePlus ten series का एक कंसेप्ट वीडियो काफ़ी टाइम आगे टेक्नीजू ने पब्लिश किया था अपने यूट्यूब चैनल के अंदर, और इस वीडियो के अंदर ना आप लोगों को काफ़ी कुछ चीज़ों के बारे में हिंट भी मिल जाता है upcoming OnePlus ten series के बारे में। साथ ही साथ यहाँ पे let's go digital ने भी एक रेंडर शेयर किया था OnePlus ten series के रिगार्डिंग। दोस्तों अभी चलो बातें करते हैं इस रेंडर वीडियो की जो कि यहाँ पे टेक्नीजू ने पब्लिश किया था। कुछ इस तरीके से आप लोगों को देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करना, जो डिस्प्ले है ना, यहाँ पे आप लोगों को कोई भी punch hole cutout, popup selfie camera या तो फिर वाटर ड्रॉप स्टाइल नॉच नहीं मिलता है। सो यहाँ पे जो सेल्फी शूटर कैमरा होगा ना, ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अंडर डिस्प्ले अब की बार लॉन्च हो सकता है OnePlus के तरफ से। एंड OnePlus के सीईओ ने काफ़ी टाइम आगे इस चीज़ के बारे में हिंट दिया था कि आने वाला OnePlus के तरफ से जो भी स्मार्टफोन होगा फ्लैगशिप सीरीज़ के अंदर, इस फ़ोन के अंदर हम लोग जो है बायोनिक सेल्फी शूटर कैमरा को यूज़ करेंगे। तो दोस्तों बायोनिक सेल्फी शूटर कैमरे के साथ अपकमिंग OnePlus ten series आने वाला है और जो बायोनिक सेल्फी शूटर कैमरा होगा ना, ये अंडर डिस्प्ले अब की बार रहने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर डिस्प्ले के बारे में बातें करेंगे तो दोस्तों अब की बार भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है L T P O fluid AMOLED display के साथ मिनिमम 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया जा सकता है, इससे भी ज़्यादा हो सकता है। अभी तक लीक्स एंड रूमर्स के अकॉर्डिंग यही लग रहा है कि 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट के साथ OnePlus ten series को भी लॉन्च किया जाएगा। गाइस इस फ़ोन के अंदर वेरिएबल रिफ्रेश रेट मिलेगा, लाइक यहाँ पे OnePlus nine series के अंदर जैसा हम लोगों को मिला था। अगर दोस्तों पीछे की साइड के बारे में अगर बातें करेंगे तो बैक साइड में आप लोगों को सर्कुलर मॉड्यूल में कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा। एंड लीक वीडियो के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को डुअल कैमरा का सपोर्ट देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों मुझे नहीं लगता है कि डुअल कैमरा सेटअप के साथ OnePlus ten series को लॉन्च किया जाएगा। At least triple rear camera होना चाहिए। और गाइस यहाँ पे जो सर्कुलर डिज़ाइन है ना, जो कि इस वीडियो के अंदर दिखाया गया है, हाँ ये हो सकता है सर्कुलर मॉड्यूल के अंदर ट्रिपल रियर कैमरा, मुझे जहाँ तक लगता है। बाकी आप लोगों को क्या लगता है, डुअल होगा या तो फिर ट्रिपल होगा या तो फिर क्वाड रियर कैमरे के साथ आने वाला है। वैसे तो यहाँ पे OnePlus nine T and OnePlus ten series के रिगार्डिंग काफ़ी टाइम आगे कैमरास के बारे में एक इन्फॉर्मेशन निकल के आया था कि आने वाला OnePlus nine T and OnePlus ten series के अंदर जो मेन प्राइमरी शूटर दिखने को मिलेगा ना हम लोगों को 108 मेगापिक्सल के साथ लॉन्च हो सकता है।
लेकिन दोस्तों आप सभी को पता है कि वन प्लस नाइन टी अब से जो है डिसकंटिन्यू हो चुका है। वन प्लस कभी भी अपना वन प्लस नाइन टी को लॉन्च नहीं करेगा। सो हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वन प्लस टेन सीरीज़ के अंदर 108 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी शूटर देखने को मिल जाए, लेकिन ये कौन सा वाला सेंसर होगा इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन निकल के नहीं आया है। दोस्तों यहाँ पे जो हैसलब्लैड का सपोर्ट रहेगा ना, अब की बार हार्डवेयर के अंदर भी इम्प्लीमेंटेशन रहेगा। साथ ही साथ जैसा कि colour calibration and software improvement के लिए हैसलब्लैड को काम पे लिया था, अब की बार भी colour calibration and software improvement के साथ साथ हार्डवेयर के अंदर भी काम पे आने वाला है हैसलब्लैड। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट 898 5G वाला चिपसेट आप लोगों को वन प्लस टेन सीरीज़ के अंदर दिया जाएगा। सो यही कुछ है दोस्तों वन प्लस टेन सीरीज़ के रिगार्डिंग, ज़्यादा कुछ लीक और इन्फॉर्मेशन नहीं निकल के आए हैं। जब भी इस फ़ोन के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट निकल के आएगा, मैं जल्दी से वीडियो बना के आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। सो आज के लिए बस इतना ही गाइस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक और सब्सक्राइब कर देना। आपके हिसाब से क्या लगता है अपना ओपिनियन नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मुझे बताना। सो thank you दोस्तों, good bye and take care.